गाईस सब्सक्राइब करो मेरे चैनल दीपांश माजन को और बेल आइकन को प्रेस करो और और आल को प्रेस करो जिससे मैं अपने चैनल पर जो वीडियो से अप्लोड करूँ उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाए अपने चैनल दीपांश माजन के इक नई वीडियो में आपका बहुत दूस्वा आगते दोस्तों आज में करने आवालो है कमपैरिजन रियल्मी एक्स और वीवो एस वन के बीच में मुझे उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई जाएगा तो दोस्तों आगे बढ़ते है इस वीडियो में और चेल ये शुरू करते हैं तो येल्मी एक्स फ्रंट से आता है फुल विव डिस्प्ले के साथ में मिन्स यहाँ पर हमें एक बेजलेस डिस्प्ले देखने को मिलती है क्योंकि इस फोन में आपको एक पॉप अप सेलफी कैमरा देखने को मिलता है जबकि वीवो एस वन आता है एक डिूड रॉप नौ जबकि वीवो एस वन आता है 6.38 इंचेस की एक फुल हडी प्लस एमोले डिस्प्ले के साथ में तो यहाँ पर भी कोई एक विनर नहीं है इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर सिक्योरिटी की तो दोनों फोन्स में आपको इन डिस्प्ले फिंगर पिन स्कैनर देखने को मिल जाता है तो दोस्तों यहाँ पर भी कोई विनर नहीं है और दोस्तों यह चोटी चोटी चीजे फोन्स को काफी फ्यूचर स्टिक सा बना देती है इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर कुछ और चीजों की जिसे दोनों फोन्स में आपको हिट फोन जैक देखने को मि की तो रियल्मी एकस में आपको सिर्फ डूयल नैनोस हम का स्लॉट देहने को मिलता है मींस आप । फ्याहँ त्रिप्ल अट शे 다य देखने को मिल जाता है दोस्तों इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर पर्फॉर्मेंस की तो रियल में एक साता है स्नैपड़ेंगर 710 के साथ में जबकि वीवो एस वन आता है मिडिया टेक हेलियो P65 के साथ में तो दोस्तों दोनों फोन्स में आपको लगभग एक्वल सी परफॉर्मेंस देखने को मिलेंगे में इस 19-20 का आकड़ा रहने माला है इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर बैटरी की तो रियल में एक साथ है 3765 एमेज की बैटरी के साथ में यहाँ पर आपको चार्जिंग के लिए Type-C Port देखने को मिलता है और दोस्तों यहाँ पर आपको 20W का VOOC 3.0 का Fast Charger Inbox देखने को मिल जाता है जबकि Vivo S1 आता है 4500 एमेज की बड़ी बैटरी के साथ में यहाँ पर आपको चार्जिंग के लिए Micro USB Port देखने को मिलता है साथ ही यहाँ पर आपक 8 Megapixel का Camera एक Main Lens यहाँ पर आपको F1.7 का aperture देखने को मिलता है और यह Sony IMX586 का Sensor जबकि 5 Megapixel का Depth Sensor इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर इसके Front Camera की तो Realme X आता है 16 Megapixel के Pop-Up Selfie Camera के साथ में और यहाँ पर आपको Sony IMX471 का Sensor देखने को मिलता है और दोस्तों यहाँ पर आपको F2.0 का aperture देखने को मिलता है इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर रियर कैमरा की तो Vivo S1 आता है 16 प्लस 8 प्लस 5 Megapixel के क्रीपल रियर कैमरा सेट अपके साथ में 16 Megapixel का Camera एक Main Lens यहाँ पर आपको F1.78 का aperture देखने को मिलता है 8 Megapixel का एक Super Wide Angle Lens जबकि 5 Megapixel का Depth Sensor अगर हम बात करते हैं आपर सेल्फी की तो Vivo S1 आता है 32 Megapixel के सेल्फी कैमरा के साथ में दोस्तो अन पेपर तो दोनों फोन्स के फ्रंट ओल ही है कैमरा काफी स्ट्रॉंग लग रहे है लेकिन दोस्तो अगर हम बात करते हैं आपर कैमरा में विनर की तो मैंने निचे डिस्क इंडिंग का वीडियो है वो इंडोनेशियन लेंग्वेंज में तो यदि आपको उसका कैमरा वर्वी देखना है तो आप उस वीडियो को एक मिनिट 52 सेकेंड तक स्किप कर दीजिए और फिर उस वीडियो को देखिए दोस्तों इन दोनों वीडियो को देखने के बाद इसके लिए प्राइसिंग रखी गए थी यहां पर 20,000 रुपे जबकि वीडियो एस वन इंडिया में लॉंच होने माला है तीन रेम बेरेंट में 4 जी मिरें 64 जी बी स्टोरेज 4 जी बेरें 128 जी बी स्टोरेज जो इसका बेस वीरेंट होगा 4 जी बेरें 64 जी बी स्टोरेज इसके साथ में उसकी प्राइजिंग रहे सकती है यहां पर 16-17,000 रुपे के आसपास इंडिया में और अगर हम बात करते हैं आप वीडियो एस वन के इंडिया लॉंच की तो यह साथ अगस्त को इंडिया में लॉंच होने माला है दूस्तों फाइनली अगर हम बात करते हैं वीडियो के लीए तो आपट होतंर इन दोनों में से यह पसंद आया बाकि दोस्तों आप मुझे कमें करके बताई कि आपको इन दोने में से कौन सा फोन अच्छा लगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही वजो मीद आपको इस वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको इस वीडियो में कोई मिस्टेक लगी तो आप मुझे नीचे कमेंट सिक्षिन में कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं मैं कोशीश करूँगा अगली वीडियो में स्वालू करने की मैं हुदी पांच और मैं मिलता हूँ आपसे हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई